कुसुमांजलि, कैसा लगा आप सभी को नाम? उम्मीद करते हैं काफ़ी पसंद आया होगा। Welcome आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल build it home पर। आप देख रहे हैं प्लान नंबर एक सौ सत्तावन एंड आज का प्लॉट साइज है पचपन बाई एक सौ पचहत्तर फीट का। आप सभी की बहुत टाइम से रिक्वेस्ट थी कि एक बिग साइज़ का हाउस प्लान लेकर आएँ, तो उसी पैटर्न पे ये आज का थीम है और कॉस्टिंग इसकी दो करोड़ के आसपास है। नॉर्थ फेसिंग है, पूरा वास्तु के अकॉर्डिंग इसको बनाया गया है। बाकी कॉस्टिंग की बात करें तो एक कम ज़्यादा आप कर सकते हैं, सारा डिपेंड करता है आपकी मटेरियल चॉइस पर, क्योंकि ज़्यादातर पैसा है वो आपका इंटीरियर पे जाता है, वो चॉइस आपकी है। बाकी अगर इसी प्लान को आप लेना चाह रहे हैं, मॉडिफिकेशन चाह रहे हैं इसमें, तो स्क्रीन पे जो नंबर है वहाँ पे आप मैसेज करें, आपको सारी डिटेल्स वहाँ पे मिल जाएगी। बाकी सेम प्लान लेना है आप हमारी वेबसाइट विजिट करें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी ये वाला हाउस है डॉक्टर विजय कुमार जी के लिए बनाया था, जो कि विंध्याचल उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं, तो उनके लिए ये पूरा सेटअप तैयार किया गया है। ये आपका पार्किंग एरिया है, ओपन ओपन है सारा, और इसमें आप छः से सात गाड़ियाँ आराम से पार्क कर पाएंगे। साइड में आपको प्लांट्स लगाने के लिए अलग से स्पेस मिलता है ताकि आपका पार्किंग एरिया ख़राब ना हो और प्रॉपर आप यहाँ पे प्लांट्स लगा सकें। ये आपका लॉन एरिया है, काफ़ी बड़ा है, और एंड में आपको यहाँ पे एक Gazebo मिलता है जो कि बिग साइज़ का है। आराम से यहाँ पे आप सीटिंग स्पेस बना सकते हैं, या फिर अगर नहीं चाहिए तो आप इसको हटा भी सकते हैं। ये जस्ट एक व्यू है जो हमने दिया है आपको। ये एक एलिवेशन होने वाला है घर का, और यहाँ पे आप अपना नेम प्लेट, जो भी हाउस का नाम रहेगा वो यहाँ पे आप मेंशन कर सकते हैं। जैसे इसका नाम कुसुमांजलि था तो यहाँ पे लिखा हुआ है, काफ़ी अच्छा फील ये यहाँ पे आपको देगा। ये आपका एक कवर्ड पार्किंग भी आपको देखने को मिलेगा, और साइड में आप देख रहे हैं ये ये पाँच फीट वाइड का एक जॉगिंग ट्रैक है जो कि घर के चारों साइड में बना हुआ है, और इसके साइड में आपको ढाई फीट का स्पेस है अलग से, वो आपके प्लांटर वगैरह के लिए है। दो एंट्री यहाँ से आपको मिलती है घर के अंदर जाने के लिए। और ये आपका बरामदा है जो कि बारह बाई सात फीट का है, और इसी के साइड में आपको एक लिली पूल मिलता है जो कि आठ बाई छः फीट की साइज़ के साथ में देखने को आपको मिलेगा। ये आपका जॉगिंग ट्रैक है जो कि पूरे घर के राउंड होके यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है। बाकी ये आपके गेस्ट के लिए मेन एंट्री रहेगी जो कि आपको ड्राइंग हॉल में लेके जाएगी, और इसका साइज है सत्रह बाई चौबीस फीट का, काफ़ी बड़ा है साइज। और यहाँ पे आराम से आप पंद्रह बीस लोगों की गेस्ट को आराम से यहाँ पे अरेंज कर सकते हैं आप, और सोफे इस टाइप से यहाँ पे लगा सकते हैं। साइड में मैंने आपको एक बेड भी लगा के दिखाया है ताकि गेस्ट वगैरह अगर यहाँ पे रुकता है तो उसका व्यवस्था भी आप इसी में कर सकते हैं। इसको एज ए गेस्ट रूम भी आप काम में ले पाएँ।
यहाँ पे आप अपना जो भी बुक सेल्फ वगैरह है वो लगा सकते हैं। और ये आपका पाउडर रूम का एरिया है छः बाई बारह फीट की साइज़ के साथ में। तो स्टार्टिंग में आपकी वैनिटी आ जाएगी और जो रेस्ट पोर्शन बचेगा उसको आप इसका एक अटैच बाथरूम यहाँ पे बना पाएंगे। बाथरूम की फ्लोरिंग है, इसमें हमने मार्बल का काम किया है। बाकी जो भी फ्लोरिंग है पूरे हाउस की, वहाँ पे आपको वुडन फ्लोरिंग देखने को मिलेगी। बाकी मैंने इसमें 75 इंच का टीवी लगा के दिखाया है, आप चाहें तो इसको और बड़ा लगा सकते हैं, स्पेस आपको यहाँ पे कम नहीं मिलेगा। ये लिविंग हॉल है आपका तेईस बाई अट्ठाईस फीट का, मैं बाद में दिखाऊंगा पूरा। ये आपकी फर्स्ट एंट्री थी जो मैंने यहाँ पे अभी देखी है आपने। और ये आपका पूजा रूम है जो कि सवा सात बाई नौ फीट की साइज़ के साथ में आपको देखने को मिलेगा। लेफ्ट राइट इसमें आपको विंडो मिल जाती है। बाकी अगर आप वुडन का काम करवाते हैं तो इसमें काफ़ी स्पेस वैसे भी निकल के आता है, इंटीरियर में स्पेस आपको ज़्यादा ही मिलता है। और ये आपका वैनिटी एरिया है हैंड वॉश के लिए डबल सिंक के साथ में। और ये आपका फैमिली लिविंग के लिए लॉन्ज एरिया आप इसको बना सकते हैं, काफ़ी बड़ा है यहाँ पे। और अच्छे व्यू के लिए यहाँ पे हमने बैक साइड में यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कुछ प्लांट्स लगाने के लिए सेपरेट एरिया यहाँ पे आपको मिलता है जो कि स्टेयर के नीचे का एरिया है। यहाँ पे आप अपना टीवी का सेटअप कर सकते हैं और ऊपर एसी का सेटअप कर सकते हैं। डबल हाइट का पोर्शन है ये वाला, तो इसमें झूमर वगैरह आप लगाएंगे तो जो लुक इसका निकल के आएगा बेहतरीन आएगा। यहाँ पे आप दो बेड भी लगा सकते हैं इस तरीके से सेपरेट, ताकि अगर आपका कोई गेस्ट है तो आप उसको यहाँ पे भी मैनेज कर सकते हैं। ये घर की थर्ड नंबर की एंट्री हो जाएगी, दो आपने देखी अभी बाहर से, तो ये आपकी एंट्री है। और इधर से भी आपको एक प्रॉपर एलिवेशन व्यू मिलता है, प्रॉपर एंट्रेंस मिलती है। दोनों साइड में देखिए आप बढ़िया प्लांटर का एरिया मिलता है आपको। और जो एलिवेशन है आप देखिए इधर से भी ये बहुत ही शानदार दिख रहा है। बाकी इधर से अपन बैक साइड में चलते हैं, ये आपका जो जॉगिंग ट्रैक है इससे आप बैक साइड में चलते हैं पहले। तो यहाँ पे आपको एक लॉन एरिया मिलता है सेपरेट। इस पोर्शन को मैंने तीन पोर्शन में डिवाइड किया है एक्चुअल में, एक लॉन, एक स्विमिंग पूल और एक आपका वेजिटेबल्स के लिए। ये आपका बरामदा है जो कि साठ सात फीट वाइड है लगभग, और ये आपका स्विमिंग पूल है, फुल लग्जरी है बिल्कुल, आप देख सकते हैं इसको। तो बरामदे से जो व्यू है इसका बहुत ही शानदार दिखेगा और बिग साइज़ का है, आप देख सकते हैं यहाँ पे, तो फुल साइज है। और इसके एंड में आपको यहाँ पे प्रॉपर वुडन फ्लोरिंग के साथ में सारा सेटअप देखने को मिलेगा। कुछ लॉन एरिया है यहाँ पे सिट आउट के हिसाब से सेपरेट, इसी हिसाब से इसको थोड़ा साइड दे के हमने यहाँ पे बनाया है। ये आपका चेंजिंग रूम है और बाकी का जो रेस्ट पोर्शन है ये आपका ओपन किचन है, ये वाला जो आउटडोर किचन जिसको बोल सकते हो आप। तो डाइनिंग का सेटअप भी यहाँ पे आप लगा सकते हैं। और ये जो बाकी का पोर्शन है इधर का, यहाँ पे आप कुछ फ्रूट्स के प्लांट्स लगा सकते हैं, सब्जियां वगैरह लगा सकते हैं। तो उस तरह का सेटअप यहाँ पे दिया है और इसको हमने फेंसिंग से कवर किया है। ये पूरा इसका बैक साइड का व्यू है। बिल्कुल एक होटल की जो फील आती है ना, वो आपको यहाँ पे मिलेगी। और जो स्टोन का काम है कहीं कहीं पे, ये भी बेहतरीन है। आप सेम इसको रिपीट कर सकते हैं आपके घर के लिए। अब चलते हैं बेडरूम की तरफ। तो ये है आपका बेडरूम नंबर वन, <clears throat> चौदह बाई सोलह फीट की साइज़ के साथ में। वेंटिलेशन आप देख रहे हैं फुल साइज है, अच्छा वेंटिलेशन है, बड़े साइज़ के विंडो हैं। और यहाँ पे आपको एक ड्रेसिंग प्लस बाथरूम का फैसिलिटी भी मिलता है, जो कि टोटल एरिया है सवा छः बाई चौदह फीट। कुछ आपका ड्रेसिंग में चला जाता है, बाकी पोर्शन है उसमें आपको बाथरूम का सेटअप मिलता है। शावर पोर्शन को हमने सेपरेट किया है इसमें, और यहाँ पे आपको टॉयलेट का सेटअप प्लस आपका वैनिटी का सेटअप यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। बाकी जो बाहर का पोर्शन है इसमें आपका जो वैनिटी है, ड्रेसिंग टेबल है, वो यहाँ पे आप आराम से लगा पाएंगे। बाकी जो रूम का लुक है बेहतरीन है। बिग साइज का आप इसमें एलईडी पैनल यहाँ पे बनवा सकते हैं। अभी चलते हैं बाहर। तो ये आपका डाइनिंग पोर्शन है, जो कि तेरह बाई चौदह फीट का एक हॉल है। नौ लोगों के लिए मैंने डाइनिंग टेबल इसमें लगा के दिखाया है, आप चाहें तो इसको और बढ़ा सकते हैं। बाकी काफ़ी बड़ा हॉल है आपके पास में। और इसी से जुड़ा हुआ यहाँ पे आपको एक किचन मिलता है। किचन का साइज भी बारह बाई तेरह फीट है। डबल सिंक यहाँ पे आपको मिल जाता है। बाकी प्रॉपर सेटअप है किचन का, आप देख सकते हैं। अच्छे वेंटिलेशन के साथ में देखने को आपको ये मिलेगा। डबल वेंटिलेशन के लिए विंडो मिल जाता है आपको इसमें, और यू शेप में है तो काफ़ी स्पेस भी आपको देखने को मिलेगा। और डबल डोर के फ्रिज के हिसाब से स्पेस यहाँ पे आपको एक्स्ट्रा दिया गया है। डाइनिंग पोर्शन है तो यहाँ पे आपको एक हैंड वॉश के लिए भी एरिया चाहिए, उसी को ध्यान में रख के यहाँ पे आपको एक वैनिटी का स्पेस मिलता है। इसी से आपके बाथरूम को वेंटिलेशन मिलता है। टॉप में ये कटआउट आपको ये देखने को यहाँ पे मिल जाता है। सामने आप टीवी लगा सकते हैं इस पोर्शन के लिए। और ये है आपका मास्टर बेडरूम। तो ये आपका चौदह बाई सोलह फीट की साइज़ के साथ में है। स्टार्टिंग में आपको दिखा देता हूँ एक बार। यहाँ पे आपको अलग से पाँच बाई आठ फीट का एक ड्रेसिंग एरिया मिलता है। और जो बाथरूम है इसका अटैच वाला, उसका साइज़ है सात बाई तेरह फीट का। यहाँ पे आपको वैनिटी अलग से मिलता है। टॉयलेट पोर्शन है वो भी सेपरेट आपको कवर्ड मिलता है। और ये आपका शावर पोर्शन है जिसमें आपको बाथ टब प्लस शावर दोनों का ऑप्शन यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। टॉप व्यू आप देख सकते हैं, इसे समझ पाएंगे आप एक प्रॉपर व्यू इसका कि ये कैसा आपको देखने को मिलेगा। बाकी निकलते हैं यहाँ से बाहर तो वापस बेडरूम में आ जाते हैं। यहाँ से भी आप डायरेक्ट बैक साइड में जा सकते हैं, पूल साइड में। तो इस तरह के टोटल इस घर में आपको पांच एग्जिट मिलते हैं। एग्जिट बोल लीजिए, एंट्री बोल लीजिए, तो पांच आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। लिविंग पोर्शन से ही आपकी जो स्टेयर केस है वो आपको ऊपर लेके जाएगी। बड़े साइज़ के यहाँ पे आपको ग्लास मिलते हैं। ग्लास एंड स्टील रेलिंग का जो कॉम्बिनेशन है ये बेहतरीन लगता है। और ये डबल हाइट पोर्शन है तो वैसे भी ये शानदार है। ये आठ फीट वाइड आपको पैसेज टाइप का है, ये मिलता है। और फर्स्ट फ्लोर पे हमने चार बेडरूम दिए हैं, तो ये है आपका बेडरूम नंबर थ्री। चौदह बाई सोलह फीट की साइज़ के साथ में आपको मिलेगा। प्रॉपर वार्डरोब यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। डबल बेड के लिए प्रॉपर स्पेस, सोफे के लिए प्रॉपर स्पेस, प्लस आपको एक कंप्यूटर टेबल के लिए भी स्पेस यहाँ पे देखने को मिल जाता है। फर्स्ट फ्लोर पे आपको एक फैमिली लॉन्ज भी मिलता है, जो कि ये चौदह बाई तेरह फीट की साइज़ के साथ में आपको देखने को मिलेगा। तो प्रॉपर यहाँ पे एक बड़ी साइज़ की टीवी या एसी लगाने के लिए भी स्पेस आपको मिलेगा। वॉल सारी आपको प्रॉपर उसी तरीके से मैनेज की गई है ताकि आपको किसी भी चीज़ के लिए एडजस्ट ना करना पड़े। लिविंग पोर्शन के लिए सेपरेट बालकनी दी गई है, जो कि 12 बाई 13 फीट की है, काफ़ी बड़ा है। तो लिविंग वाला पोर्शन आप इसको एक्सटेंड कर सकते हैं, अगर आपको वो हॉल कम लग रहा है तो उसको बढ़ा भी सकते हैं। और ये वाली बालकनी है, ये चार फीट पैसेज के साथ में आपको बैक साइड की बालकनी है उससे कनेक्ट करती है, यानी कि आप balcony to balcony back side में भी आ सकते हैं। ये आपकी आठ फीट की वाइड बालकनी है जो कि एंड तक जाती है और जो यहाँ से बैक साइड का व्यू दिखता है बेहद शानदार। आप देख सकते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ। तो इस तरह का बैक साइड का व्यू होने वाला है। बाकी प्लांट्स तो आप और अच्छे लगाएंगे इसमें तो और अच्छा लुक है वो इसका निकल कर आएगा। ये आपका बेडरूम नंबर फोर हो जाएगा। अगेन चौदह बाई सोलह फीट की जो साइज़ है वो है यहाँ पे। और यहाँ पे आपको proper computer table, LED panel, हर चीज़ के लिए प्रॉपर स्पेस यहाँ पे देखने को मिलेगा। अगेन अटैच यहाँ पे आपको ड्रेसिंग प्लस बाथरूम है, जो कि रिपीट है तो इसलिए मैं आपको नहीं दिखा रहा हूँ। बाकी लिविंग हॉल से कनेक्ट है आपका, और जो दूसरा बेडरूम है वो भी इसी लिविंग हॉल से आपको कनेक्ट है। <clears throat> इस बेडरूम का साइज़ भी आपका चौदह बाई सोलह फीट के साथ में है। एल टाइप की बालकनी इसके अटैच में आपको मिलती है बाहर, और यहाँ पे आप पूरा एलईडी टीवी का जो पैनल है वो बना सकते हैं। और प्रॉपर यहाँ पे आपको एक ड्रेसिंग के साथ में अटैच बाथरूम देखने को मिल जाता है, जो कि सेम है जैसा कि नीचे दिखाया था हमने। टॉप व्यू में आपको दिखा देता हूँ। ये क्लाइंट की रिक्वायरमेंट थी कि उन्हें डब्ल्यू सी पोर्शन है वो भी कवर्ड चाहिए ग्लास पोर्शन से, तो इस तरह का ये सेटअप किया है। आप चाहें तो इसको ओपन कर सकते हैं। बाकी इसके अटैच में भी आपको बालकनी मिलती है और बैक साइड का व्यू है वो आपको यहाँ से पूरा एंजॉय कर सकते हैं। बालकनी काफ़ी बड़ा है, आप झूले वगैरह लगा सकते हैं, सीटिंग अरेंजमेंट कर सकते हैं, तो काफ़ी बड़ा है। कहीं कहीं पे हमने सीएनसी जाली का यूज किया है डिजाइन पे, और ज़्यादातर जो एलिवेशन का वर्क है वो आपका स्टोन प्लस आपका पेंट वर्क से यहाँ पे कंप्लीट होता है। बाकी चलते हैं घर के अंदर, बाकी का पोर्शन भी देखते हैं, क्योंकि अभी मास्टर बेडरूम इस घर का आपने नहीं देखा है, जो कि सत्रह बाई सत्रह फीट की साइज़ के साथ में आपको देखने को मिलेगा। बाकी ये आपका जो पोर्शन है, ये स्टेयर है, आपको ऊपर लेके जाती है, शानदार पोर्शन है। एक आपको हॉल यहाँ पे भी मिलता है बारह बाई चौदह फीट का, और ये आपके कॉमन बाथरूम्स हैं जो कि आपके अलग अलग हैं। एक में बाथरूम है और एक आपका टॉयलेट पोर्शन है जिसमें दोनों तरह की सीट लगी हुई है।
और ये आपका मास्टर बेडरूम है जो कि सत्रह बाई सत्रह फीट की साइज़ के साथ में आपको देखने को मिलेगा। बड़ी साइज़ के यहाँ पे बेड लगा सकते हैं आप। पहले मैं आपको ड्रेसिंग एरिया है वो दिखा देता हूँ इसका, जो कि छः बाई साढ़े दस फीट की साइज़ के साथ में आपको देखने को मिलेगा। तो काफ़ी फुल साइज़ का है ये। और यहीं पे आपको एक बाथरूम मिलता है अटैच में, जो कि लेंथ इसकी लगभग पंद्रह फीट है और ऐसे लगभग इसका तेरह फीट है। विड्थ इसकी लगभग साढ़े छः फीट है। तो काफ़ी अच्छी साइज़ है इसकी, फुल साइज़ है। इसको आप जब डेकोर करोगे तो बहुत स्पेस इसमें निकल के आएगा। मैंने इसको प्लेन दिखाया है अभी। बाकी चलते हैं बेडरूम के अंदर हम। तो बेडरूम का जो वेंटिलेशन वगैरह है वो भी बेहतरीन है और पूरा इसका जो वॉल है इस पर हमने टेक्सचर का यूज़ किया, आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा है और खुला खुला है पूरा। और इसी रूम से आपका दोनों बालकनी है वो अटैच है। हर बेडरूम के साथ में आपको बालकनी मिलती है, कहने का मतलब ये है। और ये आठ फीट वाइड है। उस साइड में एंड में भी आपको एक चार फीट का पैसेज मिलता है। और ये आपकी मेन बालकनी है जो कि उन्नीस बाई छब्बीस फीट का आपको ये मिलने वाला है। तो ये पूरा इसका बालकनी है, वुडन सीलिंग का इसमें यूज किया है। और ये बाहर का पूरा एलिमेंट्स वगैरह हैं, आप देख सकते हैं। और इसका पूरा डिजाइन है तो उसमें आपको सभी स्ट्रक्चरल ड्राइंग वगैरह, इलेक्ट्रिकल, सीवर, प्लम्बिंग जो भी आपको इसके लिए रिक्वायर्ड है बनाने के लिए, वो सारी ड्राइंग्स आप यहाँ से ले सकते हैं हमसे। वेबसाइट पे आप विजिट करें, वहाँ पे आपको सारी चीज़ें मिल जाएगी। और नई प्लान की रिक्वायरमेंट है अगर आपकी तो वो भी आप हमसे बनवा सकते हैं। बाकी ये टेरिस है और जो ममटी रूम है इसके ऊपर आप पानी के टैंक या सोलर प्लेट वगैरह सारा लगा सकते हैं। ममटी रूम में भी आपको दो गेट मिलते हैं दोनों साइड में जाने के लिए। और ये आपका जो पोर्शन है, ये देखिए कितना खूबसूरत ये लगेगा जब इसको पूरी तरह से डेकोर हो जाएगा, आप इसको वहाँ पे अपने हाउस पे इम्प्लीमेंट करेंगे तो काफ़ी अच्छा ये यहाँ से लुक देने वाला है आपका। और ये पूरा टेरेस है जो कि पूरी तरह ओपन है। यहाँ पे आपको एक कॉमन बाथरूम प्लस आपको लॉन्ड्री एरिया मिलता है। तो ये बाथरूम का पोर्शन है आपका। और इसकी साइज़ की बात करें तो पाँच बाई आठ फीट काफ़ी बड़ा है। टेरिस के हिसाब से इसको बनाया गया है कि आप टेरिस पे हैं तो आपको बाथरूम यूज़ करने के लिए नीचे ना जाना पड़े, परेशान ना होना पड़े, उस हिसाब से इसको बनाया गया है। और ये आपका लॉन्ड्री रूम है, टेरिस पे क्लियर दिया गया है, सात बाय तेरह फीट की साइज़ के साथ में ये आपको देखने को मिलेगा। अच्छा वेंटिलेशन भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। बाकी सारा पोर्शन है पूरी तरह ओपन है। और ये बैक साइड का व्यू मैं आपको एक बार फिर से दिखा देता हूँ। ये स्काई व्यू है पूरा, आप देख सकते हैं इसको किस तरीके से सारा मैनेज किया गया है। स्पेस के यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है। तो इस तरह के जो लग्जरी प्लान होते हैं इनको बनाने में भी काफ़ी अच्छा लगता है कि इस तरह का प्रोजेक्ट हमने किया। उम्मीद करते हैं आपको ये सारा काफ़ी पसंद आया होगा और आगे आप हमारे काम को रिकमेंड करेंगे। तो चैनल पे अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें। बाकी आज का वीडियो देखने के लिए thank you so much. नमस्कार।